फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी स्वस्थ होंगे। आज की रीडिंग में हम चेक कर रहे हैं कि आप दोनों के रिश्ते में से third party कब जाएगी। third party कोई भी हो सकती है, उनका करियर, उनकी फैमिली या फिर कोई अनदर रोमांटिक पर्सन जो आप दोनों के बीच में आ गया है। रीडिंग timeless है तो जब भी देखेंगे तभी रेजोनेट करेगी। जनरल है, कलेक्टिव है तो ज़रूरी नहीं है सबसे रेजोनेट करे। अगर आपसे करे तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर से करें। रेस्ट सभी रिलीजन, सभी कास्ट के लोग इस रीडिंग को देख सकते हैं। मैरिड अनमैरिड इस रीडिंग को देख सकते हैं। सेम जेंडर relationship में जो डील कर रहे हैं वो भी इस रीडिंग को देख सकते हैं। सबके लिए, सभी ह्यूमंस के लिए ये रीडिंग इक्वली अवेलेबल है। द लवर्स, आप लोगों का soulmate या ट्विन फ्लेम कनेक्शन हो सकता है। आप लोगों को डेस्टिनी ने मिलाया है, ऐसे ही आप एक दूसरे से नहीं मिले हो। The wheel of fortune, six fifteen twenty four number, one nineteen twenty eight ten number, Taurus Virgo Capricorn Gemini Libra Aquarius Cancer Pisces Scorpio energy, seven of cup, seven sixteen twenty five number, and finally हमारा है फोर ऑफ वैंड्स। देखिए दो दो ट्विन फ्लेम के कार्ड हैं। Four twenty two thirteen and thirty one numbers आपके लिए प्रोमिनेंट हो सकते हैं। आई होप कि आपको सारे कार्ड्स दिख रहे हैं। हम लोग यहाँ पे चेक कर रहे हैं कि आप दोनों के रिश्ते में से third party कब जाएगी, ठीक है। तो मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि आपके पर्सन आपको लव तो बहुत करते हैं और अनकंडीशनल लव करते हैं। आपको अपना भाग्य, अपनी डेस्टिनी, अपना सब कुछ मानते हैं, अपना लकी चार्म मानते हैं। आपके पर्सन अपनी फैमिली से बात करके इस रिश्ते को आगे बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन प्रेजेंट में आपके पर्सन थोड़े से कंफ्यूज हैं। यहाँ पे इशू जो मुझे दिखाई दे रहा है बेसिकली जो ये कार्ड्स बता रहे हैं, यहाँ पे इशू बेसिकली दिखा दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन खुद ही कंफ्यूज हैं। वो समझ नहीं पा रहे कि उनको कब क्या करना है, कब करना है और कैसे करना है। एक बार ये इस कन्फ्यूज़न से बाहर निकल जाएं तो वैसे ही third party situation sort out हो जाएगी, चाहे वो उनकी फैमिली हो, चाहे उनकी लाइफ में कोई अनदर रोमांटिक पर्सन हो, चाहे उनका लॉन्ग आप दो आपका और उनका लॉन्ग डिस्टेंस हो, चाहे आ, उनका करियर हो, जो भी मैटर आप दोनों के बीच में है वो दूर हो जाएगा। लेकिन कहीं ना कहीं आपके पर्सन ही कंफ्यूज हैं इस कनेक्शन को लेकर, इस रिश्ते को लेकर, third party सिचुएशन को लेकर, आपको लेकर। वो नहीं समझ पा रहे हैं किसको चूज़ करें, किसको ना चूज़ करें, किसकी तरफ एक्शन लें, किसकी तरफ ना एक्शन लें, क्या एफर्ट्स लगाएं, क्या करें। तो कहीं ना कहीं आपके पर्सन जो आप लोग soulmate और ट्विन फ्लेम कनेक्शन में हो, कहीं ना कहीं आपके पर्सन जो है अवेकनिंग की स्टेज में है, जहाँ पर अभी उनको क्लैरिटी नहीं मिली है, लेकिन डिवाइन की कृपा और ब्लेसिंग से, क्योंकि आप बहुत मैनिफेस्टेशन और प्रेयर्स कर रहे हो, तो डिवाइन की ब्लेसिंग्स इस रिश्ते में है। बहुत जल्दी इस पर्सन को क्लैरिटी मिलेगी। Then definitely third party situation, चाहे करियर हो, फाइनेंस हो, इनकी खुद की फैमिली हो, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हो, या कोई अनदर रोमांटिक पर्सन इनकी लाइफ में हो, फाइनली वो रिमूव होंगे और third party situation aap donon ke रिश्ते से ख़त्म होगी और आपके पर्सन आपकी तरफ रीच आउट करेंगे, आपके साथ रीयूनाइट करेंगे, आपके साथ मैरिज करेंगे, रीयूनियन करेंगे, लॉन्ग डिस्टेंस को ख़त्म करेंगे। सेपरेशन फेज़ अगर आप लोगों के बीच में है तो वो ख़त्म होगा और फाइनली थिंग्स बेटर होंगी। अब आप में से कई लोग पूछना चाहेंगे कि मैम ये कब तक होगा, तो मैं आपको बता दूं कुछ लोगों के लिए सेवन डेज़ में हो सकता है। अगर आप लोग नो कॉन्टैक्ट में हैं तो सेवन डेज़ में या सेवन वीक्स में आपको कॉन्टैक्ट रिसीव हो सकता है। और अगर आप लोग वेट कर रहे हैं रीयूनियन एंड मैरिज का तो नेक्स्ट टेन मंथ्स या में आप लोगों का रीयूनियन या मैरिज हो सकती है। टेन मंथ्स में रीयूनियन, टेन मंथ्स में मैरिज। और अगर फैमिली नहीं मान रही है तो वो भी मान जाएगी, और अगर करियर में कुछ प्रॉब्लम्स हैं तो उसमें से भी वो बाहर निकल जाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपका कम्युनिकेशन उनके साथ अच्छे से हो, मतलब कम्युनिकेशन चल रहा है लेकिन ठीक से नहीं चल रहा, तो फोर डेज़ या फोर वीक्स में आपका कम्युनिकेशन बैलेंस हो जाएगा, फिर पहले की तरह हो जाएगा, थिंग्स अगेन अच्छे से आगे बढ़ने लगेंगी। और अगर आप चाहते हैं कि आपके पर्सन हर स्टेज में आपके साथ हों तो नेक्स्ट सिक्स मंथ्स के बाद आप फील करेंगे कि आपके पर्सन हर अप एंड डाउन में आपके साथ हैं और आपसे अलग नहीं है, हर मोड़ में हर राह में आपके साथ है और डिवाइन की ब्लेसिंग्स भरपूर आपके कनेक्शन में मिल रही है। फाइनली जो व्हील ऑफ फॉर्च्यून है, भाग्य है, किस्मत का पहिया है, वो आपकी तरफ करवट लेगा और आपका फॉर्च्यून आपके फेवर में होगा, लक आपके फेवर में होगा, फैमिली मान जाएगी, आपका रीयूनियन होगा, आपकी मैरिज होगी, ये कन्फ्यूज़न से बाहर निकलेंगे, सेलिब्रेशन होगी और अबंडेंस होगी। तो third party situation आपकी लाइफ से चली जाएगी और टाइम फ्रेम मैंने ऑलरेडी बता दिया। अगर आपको ये रीडिंग पसंद आई हो तो please do like, share and comment. For more clarity you can book your personal paid readings too. Thank you so much for watching. Bye for now. Have a good day and take care.